नमस्कार। USHA CHHABRA Institute For Creative Engagement में एक बार आपका फिर से स्वागत है। हम हर सप्ताह आपके लिए एक कार्यक्रम लेकर उपस्थित होते हैं जिसका नाम है Draping Tales छह गज। इसमें हम कुछ ऐसे लोगों की आपकी मुलाकात करवाते हैं जो कि साड़ियां पहनना पसंद करते हैं या साड़ियों के बारे में उन्हें बहुत जानकारी है और उनकी उस जानकारी या इतना जो प्यार है साड़ी के पीछे उसका कारण जानने की कोशिश की जाती है। तो जैसे कि मुझे लगता है मेरी साड़ी बोलती है, वैसे मुझे लगता है जितनी महिलाएं भी यहाँ पर जो आएंगी उनकी भी साड़ियां बोलती है। तो आज हमारे साथ जुड़ रही है हमारी जो गेस्ट है वो है Pragya Mishra जी। प्रज्ञा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। नमस्कार।
नमस्कार, नमस्कार, बहुत धन्यवाद। अ, मुझे बहुत खुशी है आपने मुझे इतने बढ़िया शो पे Draping Tales पे आमंत्रित किया है। साड़ियां मुझे बहुत पसंद है। मेरी
और यही कारण है क्वालिफिकेशन का यहाँ पर <laughs> क्योंकि मैं देखती रहती हूँ कि भाई किसे साड़ियां पहनना पसंद है तो उसी को इनवाइट किया जाए, क्योंकि वो बहुत अच्छे से मुझे पता है जो उड़ेल कर बोलते हैं ना अपने आप को <laughs> तो समझ आती है कि प्यार है साड़ियों के प्रति। तो आ, मैं सबको छोटा सा एक छोटा सा इंट्रोडक्शन देती हूँ प्रज्ञा जी का।
<laughs>
प्रज्ञा जी से मैं मिली मेंजा। मेंजा एक ऐप है जिसमें हम आ, दोनों ही पॉडकास्टर हैं। तो प्रज्ञा जी बहुत बेहतरीन काम वहां पर कर रही हैं, तो इसके आगे की जानकारी प्रज्ञा जी से स्वयं सुनते हैं।
जी, <laughs> अ, जैसा कि आप जान चुके हैं, मेरा नाम Pragya Mishra है।
बताएं।
मैं मुंबई में रहती हूँ अपने परिवार के साथ और इस छोटी सी दुनिया में मेरे छोटे से शौक हैं जिनके लिए मैं बड़ी मेहनत करती हूँ और नौकरी पेशा स्त्री हूँ। आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में अ, इस समय मैं जॉब कर रही हूँ और बहुत खुशी है बताते हुए कि हिंदी भाषा से बहुत प्रेम है, भारतीय होने पे गर्व है और साथ ही अपने दोस्तों से भी बहुत प्रेम रखती हूँ क्योंकि दोस्ती से जिंदगी में रंग बना रहता है। और पॉडकास्टिंग की दुनिया का शौक है क्योंकि बचपन आकाशवाणी में बीता था और इस तरीके से आवाज की दुनिया से जो अपना प्रेम है वो रेडियो प्लेबैक के माध्यम से पूरा कर रही हूँ।
बहुत सुंदर।
और हाल ही में मैंने लॉकडाउन के दौरान में एमए हिंदी भी कंप्लीट की थी।
वाह।
हाँ, तो इस तरह से आ, मेरी यात्रा चल रही है और बहुत आशान्वित हूँ आगे हर समय को लेके। प्रत्येक दिन मुझे बहुत खुशी होती है कि एक नए उत्साह से शुरू करती हूँ और पूरी उम्मीद है कि ये उत्साह बना रहेगा। और जब आप जैसे लोग जीवन में हो तो ये तो समाप्त हो ही नहीं सकता, ये तो सूर्य की ऊर्जा जैसा हो गया है।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत सही बात बोली। और सबसे बड़ी बात है कि हम जब सुबह उठते हैं तो कई बार फेसबुक पर आपकी ऊर्जा दिखाई देती है, एक से एक सुंदर फोटोग्राफ्स होते हैं।
<laughs>
आपको फोटो खिंचाने का बहुत शौक है और अभी भी लाइव से पहले इनके एक नियम है कि वो फोटो डालती है। <laughs> वेरी गुड, होना चाहिए।
मैंडेटरी लाइव फोटो होता है ना।
वेरी गुड। हाँ, आप और फिर यादें जैसे आप करते भी हो ना पिछले कुछ सालों से पहले की फोटोग्राफ्स और अब की। तो चलिए हम शुरू करते हैं अपना ये कार्यक्रम। तो प्रज्ञा जी, एक बात बताइए कि साड़ियों का शौक आया कब से? आप कब से ये हुआ कि मुझे साड़ियां अच्छी लग रही हैं, ऐसा कब हुआ?
साड़ी सबसे पहली बार मैंने पहनी थी जब आ, मैं रजस्वला हुई थी। दादी माँ लेके आई थी पीले रंग की साड़ी, मैं तेरह वर्ष की रही होंगी और उन्होंने मेरी पूजा की थी।
अच्छा।
ये अकेले में एक एक गुपचुप कार्यक्रम हुआ था। वो मेरे जीवन में पहली साड़ी थी, पीले रंग की सूती साड़ी।
अच्छा।
उसके बाद मुझे कभी साड़ियों पे कॉलेज के जीवन में उतना ध्यान नहीं गया, स्कूली जीवन में उतना ध्यान नहीं गया।
हम्म।
साड़ी मुख्य रूप से मेरे जीवन में शादी के बाद आई। शादी के बाद तो साड़ियां इस तरीके से आई मैम कि बीसियों साड़ियां साठ के रूप में बक्से में भरी हुई हैं। माँ ने फोन कर करके सारे ब्लाउज के नाप बनवाए हैं और ये साड़ियां इस कदर पैक हुई पड़ी थी और वो ऐसे रखी हुई थी कि जैसे मुझे आजीवन अब साड़ियां पहननी है।
हाँ। अच्छा।
तो ये अचानक से जो मैं कॉलेज जाया करती थी और मैं जॉब में ये जीन्स पहन के जाया, तो ये तुमने चालीस चालीस साड़ियां ये क्या जहेज के रूप में जो दिए मैं ये पहनूंगी बस।
हाँ।
तो मैंने ये सवाल करे तो उन्हें कुछ मुझे दिया कि नहीं, जब तुम जाओगी तो कुछ ननद के सामने रखना और कुछ दोस्तों के सामने रखना जो आएंगी, गांव से स्त्रियां आएंगी तुम्हें देखेंगी, उनके सामने दिखाने के लिए रखना।
हाँ। अच्छा। अच्छा।
एक तो वो है कि मायके की नाक ऊंची होती है और दूसरा कि अगर उन्हें कुछ पसंद हो तो इनमें से दे देना।
अच्छा। वाह।
तो ये भी एक ये भी एक कल्चर, इस कल्चर की तरह साड़ियां मेरे जीवन में आई। मैं Bihar से हूँ, तो इन साड़ियों का शौक लेकर के मैं ससुराल आई और ससुराल में भी देखा कि मेरी ननदें, मेरी सास, भरा पूरा परिवार साड़ियों का शौकीन है और इनके साड़ी शौक के रंग में मैं रंग गई।
जी। हम्म। हम्म। अच्छा। वाह।
और ऐसा हुआ कि छठ का जो पर्व आने लगा ना मैम, तो पर्व पे यहाँ पे एक इंद्रानी सिल्क्स है मुंबई में।
<laughs> अच्छा। अच्छा।
छठ पर्व की साड़ियों में सुषमा दीदी की साड़ी, गीता दीदी की साड़ी, मम्मी जी की साड़ी, जेठानी जी की साड़ी। तो अब वो अब ऐसा हो गया है इन बारह सालों में कि जब भी मैं इंद्रानी सिल्क्स जाती हूँ तो कहते हैं अरे मैडम आई हैं, तो बहन देखो ना देखो ना, तो वो कभी मुझे देगा, बनारसी निकाल के देगा, तो उसे पता है कि मैं उतने हाई एंड की नहीं लूंगी।
हाँ। नहीं लूंगी।
तो और वो बिहारी देख करके खास मुझे बीच में तसर दिखाते रहता है वो कि हाँ ये देखिए तसर की अच्छी सिल्क की साड़ियां आई हैं। तो तसर मुझे लुभाती है, उसका नाम बचपन से सुना है हमने। मेरे अब तसर मेरे जीवन में कैसे आया यह शब्द, भागलपुर में पापा का ट्रांसफर हुआ था, छोटे थे स्कूल में थे, तो पापा जब कहीं से आते थे अवार्ड लेकर के या कुछ उनको जो सम्मानित किया जाता था, तो उनके कंधे पे एक कपड़ा लगता होता, वो होता था तसर।
हाँ हम्म, ठीक है।
जो सिल्क दादाजी कुर्ते पे पहनते थे या पापा, या थोड़ा अलग दिखता था, चमकीला चमकीला सा।
अच्छा अच्छा।
पर जब बात तसर की आई तो वो चमकीला तो नहीं दिखता था।
हाँ, नहीं है।
मैंने कहा ये ऐसा घिसा घिसा सा क्यों दिखता है?
हाँ,
तब मैंने थोड़ी इस पे छानबीन की, लेकिन वो क्या होता है ना कि जब हम Bihar में रह रहे होते हैं और बाहर जगह रह रहे होते हैं, हम उतना सोचते नहीं है।
ठीक है। तब नहीं पता होता। <laughs> सही बात है ये।
मैं जब Bihar में थी मैम, मैं कभी किसी भी तसर पावर, मतलब तब तो हैंडलूम हुआ करते थे जब हम छोटे थे, और तब किसी भी हैंडलूम को मैंने विजिट नहीं किया।
हम्म हम्म हम्म।
और अब मैं खोज खोज के देखती हूँ कि उनकी क्या समस्याएं हैं, वो कैसे वीव करते हैं, ये सब मैं देखती हूँ।
<laughs> हाँ हाँ।
तो मैं कुछ अगर साड़ियों की अपनी व्यक्तिगत कहानी से पहले अगर आप चाहें तो मैं थोड़ा तसर के बारे में बात करूं।
बताओ ना, बताओ। तो आज आप जो साड़ियां बताने जा रही हो उनमें सिर्फ इसी तसर के बारे में बतानी है, त, तसर की साड़ी दिखाएं जरा एक बार।
जी जी जी। कहानी इस, इस, इस बात को शुरू करने से पहले मैम एक मिनट, हाँ मैं जरा एक साड़ी की आंचल जरा खोलती हूँ।
जी। हाँ।
ये नीले रंग की साड़ी एक मेरी सासू माँ ने मुझे दी है।
अच्छा।
मैं ये साड़ियों का जब मैं इधर बात करूंगी ना, ये सास, मेरी ननद, यही मेरी जुबान पे आएंगी।
अच्छा। <laughs>
ये स्त्रियां मेरे जीवन पर मतलब इस तरीके प्यार से हावी हैं कि मैं इनको, इनके जहन से नहीं निकालती हूँ इनको।
क्या बात है, बहुत अच्छी बात है।
तो ये थोड़ा एक मिनट, मुझे साड़ी ये तो पसंद तो बहुत है, पर मैं थोड़ा हस्बैंड की तरफ देखती हूँ जब इसे समेटने की बात होती है तो।
हाँ। ओहो, फुल सपोर्ट।
<laughs> ये ये देखिए, ये देख रहे हैं, ये खासियत, ये देखिए इसका, ये ये इसका कोर्सनेस, ये इसका कोर्सनेस, इसका पैटर्न, ये देख रहे हैं आप, इसमें एक कच्चापन है, एक देसीपन है, इसमें वो आ, सुगढ़ कलात्मकता नहीं है मैम।
ग्रेट। बहुत सुंदर। हाँ हम्म हम्म। हाँ दिख रही है हमें, हाँ। हाँ हाँ ठीक बात। हाँ हाँ दिख रहा है, हाँ। हाँ हाँ
ये इसका जो देसीपन, तसर का जो ये कच्चापन है ना, ये इसकी खासियत है।
हाँ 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 ठीक है।
तो सबसे सबसे जरूरी बात कि जो तसर के लिए जो कोकून की खेती होती है, ये भागलपुर में होती है।
हम्म हम्म।
इसके अलावा मध्य प्रदेश, इन सारे क्षेत्रों में कुल चा, छह आठ झारखंड, चार पांच राज्यों में और होती है।
अच्छा। हाँ हाँ।
लेकिन जो तसर की क्वालिटी, कुकून की क्वालिटी हमको भागलपुर के कुकून में या भागलपुर की खेती में मिलती है, वो भारत के कुछ एक जो अन्य राज्य हैं जैसे मध्य प्रदेश या झारखंड, वहां नहीं है।
ठीक। हम्म। हम्म।
और मूगा, मलबेरी, तसर, अलग अलग तरीके के सिल्क्स में सबसे मजबूत धागा तसर का होता है।
हम्म। अच्छा। अच्छा, गुड।
ये खास बात है, इसकी चमक कम होती है लेकिन मजबूती ज्यादा होती है, वो समझने वाली बात है।
हम्म हम्म, ठीक बात।
तो जिस तरीके का जो हमारा दौर है, एक तरीके से कलर में जो न्यूड फैशन खोजता है, तो जब वो तसर आंखों के सामने जाता है ना, तो उनको भाता है, वो चमकता नहीं है, और उनको लगता है कि you know this is connecting something within me, it it is having a earth colour है मैम, अर्थ कलर है।
हम्म। ये अर्थ कलर है वो, अर्थ कलर है।
तो तसर का जो कोर्सनेस है, उसकी वीविंग का जो कोर्सनेस है, वो कहीं हमारे भीतर की जो भीतर का जो कच्चापन है ना मैम, उससे मिलता जुलता है।
हम्म, हम्म, सही बात।
मतलब if I am holding it to myself, it feels that कि इसमें वो सारी खामियां हैं जो मेरे भीतर हैं, और फिर भी ये जुड़ करके कितना सुंदर लग रहा है।
हाँ। मी सुंदर लग रहा है, सही बात।
तसर को लेकर के वो फीलिंग आती है।
तो ये बताओ कि आपकी फेवरेट साड़ी कौन सी है जो आज बोलने को आतुर है?
तो, तो मैम सबसे तसर की बात तो मैम ये रही। तो क्विकली जस्ट एक बात मैं यहाँ पे इस मंच पे रख दूं कि तसर के जो इस समय आ, हमारे वहाँ भागलपुर में पैंतीस हजार वीवर्स हैं और पच्चीस हजार पावर लूम्स और इलूम्स लूम्स है बेसिकली।
अच्छा। अच्छा। ठीक है।
पावर लूम ज्यादा है अब, हैंडलूम कम है, और लेकिन इनको सहायता की हमेशा जरूरत पड़ती है क्योंकि ये वीवर बहुत कमजोर वर्ग से होते हैं, और साथ ही इनकी एक मांग है कि वहां पर एक हवाई अड्डा होना चाहिए भागलपुर में, क्योंकि उससे उनका एक्सपोर्ट बढ़ेगा, जिससे उनका ये, तो आपके इस शो के माध्यम से ये बात मैं रखती हूँ।
हाँ। हाँ। जरूरत है। अच्छा। हाँ। बिल्कुल सही बात है, हाँ बिल्कुल सही बात।
तो फेवरेट saree, okay, I have,
जी। <laughs> जो बोल रही है आपको, मुझे मुझे दिखाओ, मुझे दिखाओ, बातें क्यों कर रही हो?
yes, look, see, first of all, the one that I'm wearing, because when you have to show, show in your best, right?
हाँ। हाँ। आहा।
So you can see, you can see, ma'am, like this, this draping is this one.
Yes we can see. बहुत सुंदर। हाँ।
So ये मुझे पसंद है because ये एक लो कॉस्ट बनारसी लुक है, सिल्क वीविंग है इसकी।
हाँ हाँ। हाँ। अच्छा। हम्म,
And as like I said, मुझे इंद्रानी सिल्क्स की साड़ियां बहुत पसंद है, ऑथेंटिक काम मिलता है इनके पास।
हाँ। हाँ।
ये कुछ मेरे व्यक्तिगत कलेक्शंस में से है जो ऑफ कोर्स मैंने छठ पूजा के दौरान पे खरीदे हैं।
हम्म, अच्छा अच्छा।
यस, तो ये इससे इससे जुड़ी सबसे प्यारी याद ये है कि मेरी भांजी की शादी थी लॉकडाउन के जस्ट बाद, ये साड़ी खास उसमें पहनी थी मैंने।
ठीक। अच्छा। हम्म। अच्छा। बेहतरीन।
तो मैम मुझे ऐसा लगता है कि साड़ियां ऐसी चीजें होती हैं जिनसे, जैसा कि हमने बात की, कि यादें जुड़ जाती हैं।
हम्म हम्म
अब इतनी महंगी चीजें, कोई ऐसी चीज खरीदता है उसको किसी ओकेजन पे ही, हम मिडिल क्लास लोग किसी ओकेजन पे ही खरीदते हैं। मैं कुछ एक साड़ियां आपको दिखाती हूँ।
हम्म,
ये एक मिनट, सबसे पहले मैं शुरू करूंगी मेरी दादी माँ से, क्योंकि उनके बिना सब अधूरा है।
बिल्कुल दिखाओ।
मेरी दादी माँ श्रीमती, अ, स्वर्गीय श्रीमती चंद्रप्रभा झा। तो ये, ये देखिए, ये साड़ी है उनकी, ये देखिए, ये, ये उनकी साड़ी है।
हाँ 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 हाँ,
ये काम आपका एक, अ, जो मतलब, अ, इट्स, इट्स शिफॉन, इट्स शिफॉन और इस पे है, इस you can see you the entire saree is having work on this.
ठीक। हाँ, काम किया हुआ है इसमें काफी, हाँ। या हाँ,
और ये मेरे लिए प्रिय इसलिए क्योंकि ये दादी माँ पहनती थी और माँ ने मेरी शादी के टाइम पे उन सारे कपड़ों में मिला के इसको भी भेजा।
हाँ देखिए। हाँ हाँ हाँ।
तो शादी के बाद कम से कम दादी माँ की जो साड़ियां मुझे मिली, those became my precious assets. अब हर स्त्री को जब उसकी शादी होती है तो एक या दो बनारसी तो मैम जरूर पड़ती है, और वो बनारसी वो स्त्री जिंदगी भर संभालती है।
मैं देख रही हूँ प्रज्ञा, सच बता रही हूँ, इतना मजा आ रहा है मुझे आपको देखकर कि इतना शौक से आप दिखा रही हैं ना, बहुत अच्छा लग रहा है। और दिखाओ।
मेरी, मेरी ये साड़ियां, अरे मैम क्या बताऊं, या तो अब, अब, अब या तो अब तो मेरे बेटे का जनेऊ होगा तो ही पहनूंगी ना।
अच्छा,
और मतलब आपने ऐसा ना शो कर दिया कि साड़ियां दिखाओ, अरे भाई लो देखो मेरी पेटी पड़ी है, देखो देखो।
बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। इतनी सारी साड़ियां हैं, बहुत सुंदर बात।
हम स्त्रियों के पास साड़ियां हो ही जाती हैं मैम।
हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल।
अब ऐसा है कि हम लोग जाते हैं ऑफिस, ऑफिस में यूं मतलब यू नो लाइक बेस्ट में दौड़ो, पकड़ के जाओ और ऐसे भागो। अब इधर वो कोना फट जाएगा, वो पैर रख देगा, कोई पकड़ के कैसे कैसे दौड़े साड़ी पकड़ के मैम।
उसमें नहीं। कैसे नहीं, हाँ।
तो इसलिए, और पता है मैम क्या होता है कि मैं जो कम साड़ी पहनती हूँ ना, तो कभी कभी मेरी सास बोलती है, हाँ साड़ी कम पहनी चाहिए, अब हम नहीं देवे साड़ी।
हाँ हाँ, दूंगी नहीं, पहनती नहीं है तो फिर।
तो, तो मैं उनको बोलती हूँ अरे नहीं नहीं नहीं, देते रहिए देते रहिए, ये स्टॉक कम नहीं होना चाहिए। और मैं बहुत शौक से उनसे छठ की एक साड़ी लेती हूँ जो उन्होंने पहनी होती है, प्रसाद की तरह।
हाँ, अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है।
मैं जब उनका लगता है कि ठीक है, प्यार से, अ, उनकी कोई भी साड़ी में से एक साड़ी वो प्यार से कभी मुझे दे दें जो उन्होंने पहनी है।
अच्छा, हाँ, ठीक है।
It, it's a great feeling.
<laughs> Compulsory, compulsory है भैया, साड़ी दे रहा।
ये वो कंपलसरी है।
ओहो, वो कितना बड़ा दिल रखती होंगी, मैं बताऊं।
अरे ये बातों बातों में मेरी बातों बातों में,
<laughs> क्योंकि हमें अगर कोई बोल दे कोई भी साड़ी दे रहे, मैं सोचूंगी कौन सी दूं भाई, मुझे तो साड़ी पसंद है, और आपको दे देती है वो, ये तो बड़ी भलमनसाहत है उनके, बड़ा दिल है उनका।
अरे बातों बातों में जरूरी बात निकल गई। ये देखो, ये है मेरी शादी की बनारसी।
हाँ बताओ। आ, अच्छा, वेरी नाइस।
ये मेरी शादी की बनारसी मुझे बहुत प्रिय है। मैम इसकी कहानी ये है कि जब शादी हो रही थी, शादी में मैंने नहीं पहनी ये, ये कैसे मिली मुझको?
हाँ।
जो जेठ होते हैं ना, उनकी एक रस्म होती है। उस रस्म में क्या किया जाता है, हमारे में वो दुल्हन बैठी हुई है ऐसे करके, पीली साड़ी में दुल्हन ऐसे बैठी हुई है, तो ये क्या करेगा पति, क्या करेगा कि पल्लू हटा देगा कि मतलब यू नो अगर मैं मैं रोग हो, रोग हो गया, तुमको तुम्हारा तुम्हारी अस्मिता की रक्षा नहीं किया, तो उस समय जेठ जो है एक वो नाटकीय तौर पे बड़े भाई की तरह आएंगे और वो उसका ऐसे पल्लू ढाकेंगे।
अच्छा। अच्छा। हाँ हाँ हाँ। ओके। अच्छा।
तो ये रस्म होती हाँ, कि परिवार के सदस्य, बड़े सदस्य के रूप में अगर तुम हमारे घर में आ रही हो तो सपोज कि तुम्हारा, हाँ, तुम्हारा पति किसी बात से तुमसे कुछ झगड़े झंझट करता है और तुम्हारी रक्षा नहीं करता है, तो वी विल बी देयर।
हाँ, मतलब परिवार के सदस्य है हमारी, ऐसा बोल के है ना, अपनाया हुआ है। हाँ हाँ हाँ। तो हमारी इज्जत हो तुम, ये है मतलब। अच्छा। <laughs> हाँ हाँ।
तो ये ऐसे करते हैं, वो लोग गाती हैं पीछे से स्त्रियां और ऐसे करके ढांपते हैं।
वेरी गुड।
तो ये साड़ी उस रस्म में पड़ी थी मुझको, ये साड़ी।
अच्छा। अच्छा।
तो ये ये जो है ना मैम, ये एक बढ़िया आइडिया है कि कौन सी साड़ी आपको किस रस्म में पड़ी है बताने, तो मुझे ना आपके ही शो से पता चला। मजा आ रहा है मुझे, I am enjoying it.
And I too. और जितने भी लोग यहाँ जुड़े हुए हैं उनको सबको मजा आ रहा है ये देखकर कि the excitement you have Pragya, that's very very important in life. और वो आपके पूरा दिख रहा है इतने प्यार से जो है शो का पूरा जैसे निचोड़ हो रहा है ना, ये एकदम सही निकाल रहे हो आप, बढ़िया।
मैम मैं ना इन साड़ियों के लिए ना आज के आजकल की जो ये जो मतलब मैचिंग सेंटर वाले भैया लोग होते हैं ना, उनकी तो बड़ी शुक्रगुजार हूँ। और बाय गॉड मैम इतने अच्छे अच्छे कपड़े बन चुके हैं, मैचिंग सेंटर की ब्लाउज के लिए कोई साड़ी बर्बाद नहीं होती। और मैम आजकल के लाइक्रा के ब्लाउज तो माशाअल्लाह, आपका शरीर कितना भी फैल, आपकी कोई साड़ी बर्बाद नहीं होगी।
क्या मोटा।
मैं तो टेक्नोलॉजी को थैंक यू कह के नहीं थकती।
सही बात है।
और तो मैम ऐसे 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 कपड़े ब्लाउज के और ऐसे ऐसे कलर्स ब्लाउज के कि आप जो आपको साथ में मिला है ब्लाउज उसको छोड़ो और ये सारे उठाओ।
हाँ, सही बात है, आजकल तो अलग मैचिंग के भी आ गए हैं और बहुत सही लगते हैं वो देखने में, तो बहुत प्यारा। तो अ,
मेरी ये दोनों, ये दूसरी मेरी फेवरेट पसंदीदा बनारसी ब्लू कलर की है।
बहुत सुंदर है। अच्छा। अच्छा।
इट्स इट्स प्रिटी सिल्वर पूरा वर्क है इस पे।
अच्छा।
And this is this is very nice. ये मुझे ये मुझे मेरी जेठानी जी से मुंह दिखाई पे मिला था।
वाह जी वाह। <laughs> तो कस्टम्स इसीलिए तो होते हैं, है ना?
यस।
कस्टम्स इसीलिए होते हैं कि सब लोग अ, अ, दे और फिर उसके बाद वो यादें ये परिवार में जो है ये बना रहे, प्रेम बना रहे इस तरह से। तो ये साड़ियाँ दी जाती है और अ, बहुत बढ़िया।
हाँ।
तो प्रज्ञा, ये साड़ियां फिर पहनते कब हो? अब तो जॉब में जाते हो तो पहनना मुश्किल है जैसे आपने बताया।
नहीं नहीं, मैं आपको बताती हूँ, मैं पहनती हूँ, मैं बहुत पहनती हूँ।
अच्छा।
अब देखो, अभी अगली बताती हूँ।
<laughs> नहीं तो साथ देंगे नहीं।
ये मैं, ये देखो, ये वाली पिंक कलर की एक प्यारी सी साड़ी है।
हाँ,
ये मेरे लिए बड़ी अहमियत रखती है क्योंकि मैंने मेरे फर्स्ट बॉर्न अभिज्ञान उसके ये जो साड़ी है ये मैंने उसके मुंडन पे पहनी थी।
अच्छा अच्छा। हाँ। अच्छा।
गांव की सारी औरतें बैठी थी और वहां पे मैंने ऐसे मतलब यू नो सीधे आंचल में ऐसे लेकर के मैं बैठी हुई थी और मैं एकदम से आई वाज फ्रोजन बिकॉज हम लोग चाहे कितने भी अभी मॉडर्न हो जाए, गांव जाने के बाद सीधा पल्लू, थोड़ा सा थोड़ा सा फ्रोजन बॉडी लैंग्वेज, थोड़ा सा झुकी हुई थोड़ी गर्दन, वो मेंटेन करना पड़ता है मैम।
हाँ। <laughs> हाँ। हम्म, सही बात है। हाँ हाँ।
बिकॉज क्या होता है ना, फिर वो कहते हैं कि ब, बड़ी कटमॉड आई है और ना ये देखो देखो कैसे कर रही है, तो फिर वो तब थोड़ा सा ना you know like you have to level it up a bit, तो हमको ऐसा लगना पड़ता है कि हाँ, अरे हाँ, तो बहुत ही बेवकूफ है, हमें कुछ नहीं पता।
अच्छा। इसलिए दिखाना पड़ता है हम तो बिल्कुल गऊ की तरह है भाई।
अरे मैम सच बताती हूँ आपको, मैं ना जब मंत्र पढ़े जा रहे थे ना शादी के, तो मैं तो एकदम जैसा कि मेरे संस्कार में ना मेरे रीढ़ की हड्डी के रीढ़ की हड्डी के थर्टी टू के थर्टी टू बोन्स एकदम सीधे करके बैठी थी।
अच्छा। हाँ, ऐसे दिखा।
तो मेरे को पीछे से कोई टोकता है, कन्या को देखो कैसे तनी हुई है।
हाँ, नीचे करो। ओ माय गॉड।
तो मैंने भटक से
अरे
that was hell of a moment.
अरे राम।
और ना मैं एक्चुअली क्या ना इस इस उनके जो मतलब ऐसी बातों की वजह से मुझे फिर हंसी आ गई, तो मेरे दांत निकल गए।
हाँ हाँ
तो मुझे कहते हैं वहां पे बच्चे होते हैं, छोटे छोटे बच्चे आए थे ऐसे कुछ छोटे नन्हे नन्हे बच्चे, दाई ये दाई कनिया तो हाँ सही छे।
हाँ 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 हाँ। ओए राम।
And I was like, these, I was, I was just noting these memories.
Oh my God.
I was noting everything because I knew I have to either perform it or I have to write it someday.
Yes yes.
तो ये सारी मेमोरीज मेरी बहुत ही बहुत ही प्यारी मेमोरीज है।
तो देखिए आपने साड़ियां खंगाली और ये सारी यादें देखो अंदर से निकल कर बाहर आ रही है एक एक।
I'll, I'll tell you, ma'am, one very precious saree that I have, precious from memory point of view. This is a very old silk, you know, like um, 80s के टाइम का है ये. This is grey, very pretty, very old silk sort of.
हाँ हाँ हाँ
ये जो कलर है, तो ये जस्ट मैं दिल्ली गई थी और मैंने मेरी सिस्टर इन लॉ को बोला कि कितनी प्यारी लग रही है, उनकी अलमारी में रखी हुई थी, तो बस बोला और उन्होंने कहा कि तुम्हें पसंद है तो तुम ले जाओ।
हाँ हाँ हाँ। ले लो, क्या बात है।
Yes, and
<laughs> या दिल्ली। बहुत सुंदर।
गिव मी एंड ये साड़ी इस तरीके से मेरे पास ऐड हो गई। नाउ अब तो भैया वो साड़ी जिससे कि मैं वैवाहिक वर्षगांठ के लिए चुनी गई थी, वो साड़ी मैंने, मैंने शादी से पहले वो साड़ी पहनी थी और वही साड़ी में देख करके मेरा चयन हो गया कि हाँ हमें यही लड़की चाहिए, वो लकी साड़ी।
अच्छा। अच्छा। क्या बात। अच्छा।
ये,
तो प्रज्ञा जैसे और भी महिलाएं हैं वो देख रही होंगी, ये तो बिल्कुल मेरी जैसी।
ये है वो साड़ी। मैम मैं आपको बताती हूँ, ये साड़ी ना ये ठाकुर कॉम्प्लेक्स से ही ली थी मैंने।
अच्छा।
और जब ये साड़ी मैं ले रही थी ना 2008 में, उसमें मेरी शादी नहीं हुई थी। ये मैंने ली थी क्योंकि हमारे ऑफिस में साड़ी डे था, तो मेरे एक चाचा है, मैथिल कवि है, अरे पेट पकड़ पकड़ के हंसे, हिनकर ऑफिस में साड़ी डे है छे, अपन सबके कनिया तो भरि दिन साड़िए में रहै छथिन, हुनकर, हुनकर कथी डे करू, हुनकर कोनो जींस डे करिए।
हम्म। हम्म, हम्म। रहते हैं, हाँ। हाँ, हाँ, सही बात है, उल्टा करो भाई, उनके लिए जीन्स डे बनाओ और इन लोग साड़ी पहन रही।
आह,
उनके लिए रेयर ओकेजन है आपके ऑफिस के लिए, यहाँ पर तो रोज पहन रही है, तो क्या साड़ी डे रोज करें या जीन्स डे मना ले इनका।
मुझे तो ये मैम, ये जो साड़ी है ना, मुझे आज भी याद है कि उस समय मेरी अर्निंग उतनी नहीं थी, तो ये साड़ी थी 3000 की वो, और उस टाइम पे ना ये मेरे लिए बहुत महंगी थी।
हाँ। अच्छा। अच्छा।
इनफैक्ट आज भी बहुत, आज भी बहुत महंगी है, लेकिन आज भी महंगी है।
हाँ, नेचुरली थ्री थाउजेंड तो आज भी महंगी है ऐसी। हाँ।
नहीं मैम, ये थ्री थाउजेंड, वन थाउजेंड की थी, बहुत महंगी उसमें मुझे लगी थी क्योंकि उतनी मेरी इनकम नहीं थी।
हाँ। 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 हाँ।
तो, आ, उसके बाद जब मैंने वो साड़ी देखी तो मैंने पापा को मैसेज किया, आई वाज अर्निंग, आई वाज अर्निंग, बट मैंने पापा को मैसेज किया कि ये बहुत महंगी है पर मुझे लेने का मन।
ठीक है, हाँ, आई नो, लेकिन हाँ ऐसे हम निकाल, हाँ। हाँ। <laughs>
उस समय पापा ने मुझे अपना क्रेडिट कार्ड दे रखा था कि तुम्हें जो मन है तुम ले लो, even I was earning but पापा अलाउड मी यूज, मैंने वो लिया।
अच्छा। अच्छा। ठीक है, हाँ, हाँ। ठीक है, हाँ। हाँ। हाँ।
फिर This was the first saree I bought on my own, मैंने खुद के सोच से, खुद की पसंद से।
हाँ। हम्म, अच्छा। अच्छा। अच्छा।
और you know I am not that typical woman जो कि अभी यू नो सारा खोल के देखेगी फिर पसंद करेगी।
अच्छा।
मेरे को लगा कि मुझे देखना है कि ये दिखेगी कैसी, तो मैंने क्वीन ने जो पहनी हुई थी ना, मैंने वही
अच्छा। अच्छा। सही बात है।
कहा नहीं चलेगा, इट्स ओके यू because I can feel how it will लुक लाइक।
हाँ। हाँ, वो दिख रही है, हाँ, ठीक बात है।
हाँ, मैंने वही ले ली। फिर मुझे किसी ने कहा अरे बेवकूफ अंदर से अच्छा नया पीस लेते हैं। मैं कहा मैं तो नहीं समझा।
हाँ, अब देखो सब पता लग गया है कि नहीं, अब तो साड़ियों की मलिका हो गई है आप इतनी सारी।
अब तो, अब तो मैम मैं और मतलब वैसे मैम मैं आज भी थोड़ी ना नहीं उतना ही खरीद पाती हूँ मैं।
अच्छा।
आलोक मिश्रा जिंदाबाद।
तो हम लोग के पॉकेट वही होते हैं और क्या, चाहे जितना कमा ले लेकिन वही पॉकेट है। <laughs>
हाँ मैम, बट कभी कभी ना कुछ स्त्रियों के केस में ऐसा होता है ना कि उनके हस्बैंड बड़े मतलब यू नो लाइक कैसे उनके पास ना बड़ा दिमाग होता है, उनको ये भी पता होता है कि शॉपिंग में चीजें कैसे खरीदी जाएं और किस पे क्या अच्छा लगेगा।
हाँ। अच्छा।
कुछ कुछ आदमियों का इसमें दिमाग बड़ा तेज चलता है, तो I am blessed with that.
अच्छा। हाँ, सही बात है, सही बात है। हाँ, गुड गुड गुड। और ना वो साथ जाते हैं तो ना ये कॉन्फिडेंस भी रहता है कि भाई ये बोल रहे हैं तो फिर सही लगेगा सब कुछ।
तो ये हाँ
<laughs> है ना, ऐसा भी होता है कई बार। तो कमेंट्स भी <laughs> हाँ हाँ, क्यों नहीं।
जी अनुभवी लगते हैं।
हाँ, चलो सारे। तो अ, प्रज्ञा, अ, चलते चलते पहले आप ये बताइए कि मैथिली का कोई गाना हो जाए, आपकी लैंग्वेज तो हमने सुनी बीच बीच में, लेकिन साथ ही साथ कोई साड़ी के साथ संबंधित या कोई त्योहार के साथ संबंधित, फाग आ रहा है उससे संबंधित, जो भी आप एक चलते चलते।
मैम मैंने मैं ना मैथिली सुनती हूँ
हाँ।
और अ, अ, लेकिन अ, थोड़ा गाना उतना नहीं होता है, but still there are some songs which are very close to my heart.
हाँ। अच्छा।
तो मैं उसमें से एक गाना थोड़ा सा ना उसका मीनिंग थोड़ा फनी है लेकिन बहुत डीप है, तो मैं वो गाना चाहूंगी।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है। अच्छा।
और मैम विद्यापति जी का नाम तो आपने सुना होगा।
जी जी जी।
अ, तो विद्यापति जी मिथिला के बहुत बड़े कवि थे। अ, ये जो गाना है मुझे बहुत पसंद है, तो इसकी चार लाइनें मैं गाती हूँ।
हम्म।
दो तीन मैथिली गीत की चार चार लाइनें ही गाऊंगी।
चलो चलो।
पिया मोर बा <clears throat> पिया मोर बालक, <clears throat> पिया मोर बालक, हम तरुणी गे, पिया मोर बालक, हम तरुणी गे, कौन तप चुकलो, कौन तप चुकलो, भेलो जननी गे, पिया मोर बालक। <clears throat> आगे कहती है स्त्री,
हाँ, इसका अर्थ बताओ पहले जो बोला है।
पिया मेरे पूरे बालक हैं, पूरे बालक,
अलग है। <laughs> नादान है।
पिया मोर बालक, और मैं एकदम तरुणी, यौवन से लबरेज,
हाय हाय। और ये कौन मिल गया मुझे।
पिया मोर बालक, हम तरुणी गे, कौन तप चुकलो, पता नहीं मैंने कौन सी महाशिवरात्रि का व्रत।
छोड़, हाँ, गलती कर दी <laughs> कि मुझे सही नहीं मिला कोई।
हाँ, तो उसके बाद वो आगे कहती है चार लाइन में, <clears throat> नहीं मोरे देउरा, नहीं छोट भाई, नहीं मोर देउरा नहीं छोट भाई, कही हुन बाबा के कीन धेनु गाई, कही हुन बाबा के कीन धेनु गाई, दूधवा पियाई के पोसत जमाई, दूधवा पियाई के पोसत जमाई, कौन तप चुकलो, कौन तप चुकलो भेलो जननी के पिया मोर बालक।
हाँ।
इसके बहुत सारे बंद हैं मैम, जो मुझे ना उतने से अच्छे से याद नहीं है, तो जो मुझे लाइनें बीच बीच में याद आई वो मैंने आपको गा के सुनाया।
हाँ।
Basically the theme of the song is कि पिया जो है बिल्कुल बच्चे के जैसे हैं, सीधे हैं।
सीधा है एकदम सीधा पल पल्ले पड़ गया।
हाँ, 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 तो <clears throat> बल्कि ऐसा है कि आप जो है ना गाय पोस लो इनको ना, उनको जाओ गाय की दूध पिलाओ, ऐसा ना खींच करके गा रही है।
हाँ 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 हाँ
तो इसके, तो इसके बहुत सारे सेंस और मीनिंग्स बनेंगे, उतना समय तो नहीं है तो मैं दूसरे पे आती हूँ।
हाँ, नहीं है हाँ।
<clears throat> एक जो है ना मैं बचपन से इसको गाती हूँ, सस्ता जिंदगी महक सिनूर का एक फिल्म आई थी जो दरभंगा में उस समय जब मैं रहती थी ना तो शूटिंग हुई थी, तो उसका एक गाना मुझे हमेशा ही याद रह गया कि ती, ती, तीर चला का, तीर चला का नैना का कोइर सा, तीर चला का नैना का कोइर सा, बान्ह लेलो साजन पीरतिया के डोर सा, बान्ह लेलो साजन पीरतिया के डोर सा, जोड़ी अपन लागै चनमा चकोर सा, जोड़ी अपन लागै चनमा चकोर सा, <clears throat> बान्ह लेलो साजन पीरतिया के डोर सा। उसके बाद आखिरी बंद में कहता है कि भोर सांझ देखी हम अहीं के सपनामा, ऐलौं जहिया से हमर मौन के अंगनामा, भोर सांझ देखी हम अहीं के सपनामा, ऐलौं जहिया से हमर मौन के अंगनामा, नींद उड़ल चैन हमर पाबै नै परान, नींद उड़ल चैन हमर पाबै नै परान, कतऽ छी कोना छी किछो रहैये नै धियान, कतऽ छी कोना छी किछो रहैये नै धियान, भेटल अहाँ से बाट ताकि भोर साँझ हम, भेटल अहाँ से बाट ताकि भोर साँझ हम, बान्हि लेलहुँ साजन पिरतिया के डोर सा, बान्हि लेलहुँ साजन पिरतिया के डोर सा।
बहुत बढ़िया प्रज्ञा। तो हम लोग जो अ, साड़ियों पर चर्चा कर रहे थे और आपने जिस तरह से साड़ियों के बारे में बताया, ये अ, ये भी दिखा रहा है कि साड़ियां एक सिंपल एक ऑब्जेक्ट नहीं है, वो एक रिलेशन है। रिलेशन में और आपके जैसे हम जब महिलाएं, जब हम शादी ब्याह हो जाता है और उसमें जिस तरह से लोग आते हैं, साड़ियां देते हैं, जैसे आपने कई अपने ऐसे अनुष्ठान बताए जिसमें साड़ियां मिल रही हैं आपको, तो ये ना एक प्रगाढ़ता बढ़ा रहा है परिवार के अंदर। तो साड़ी को हम बस एक ऑब्जेक्ट की तरह देखें, ये एक धागे की तरह है जो बांध रहा है सबको, है ना। अ, उसमें सांस्कृतिक बातें हैं, हमारी परंपरा की बातें हैं। और हम जो ये शो कर रहे हैं इसमें हमने यही बात चुनी है कि हम ट्रेडिशंस, ट्रेडिशनल साड़ियाँ उन पर चर्चा करें, उनके, उनको जो वीव करें उनके बारे में जाने, वहाँ के स्थान के बारे में जाने, क्योंकि वहां पर जो साड़ी बन रही है वो जो हम तक पहुंच रही है तो यानी उसकी मिट्टी हमारे पास आ रही है, सुगंध है उसकी, है ना। और जब हम वो पहनते हैं तो जैसे मैं असम की अगर साड़ी पहन लूं, असम का मेखला चादर पहन लूं, मैं वहां पहुंच जाती हूँ। अब ये साड़ी अगर पहन रही हूँ तो मैं पहुंच गई जिसकी शादी में मैंने खरीदा। आज सुबह ही जब निकाली तो पहले ही सुबह निकाल के प्रेस करके रख दी कि भाई, और याद आ गई उस शादी में जिसमें मैंने पहना था अपने अ, अ, भाई है, छोटा भाई, उसकी शादी में पहन। तो इस तरह से ना ये हम सबके साथ संबंध जुड़ जाता है एक साड़ी का। तो ये सिंपल एक अ, कपड़ा नहीं बल्कि एक परिधान ऐसा है जो हम सबको जोड़ता है, परिवारों को जोड़ता है, यादों को जोड़ता है, और हर एक महिला की अलमारी यादों की अलमारी है।
मैम पेटी, पेटी मे, मेरी दादी भी सा- हाँ सबके की वो ना ऐसे जमा के रखी कि बेटी की शादी में देंगे और बहू आएगी तो उसको देंगे।
पेटी। <laughs> बड़ी बड़ी। <laughs> हाँ, सबकी पेटी है।
वो हम लोग Bihar में ना वो ऐसे कहते हैं कि पेटी में बांध के रखी है साड़ियां।
ऐसा ही होता है, हाँ। <laughs> तो अ, प्रज्ञा बहुत अच्छा लगा, और आपका जो अ, संगीत, जो गीत गाए आपने, वहाँ के जो मधुर अ, गीत में जो बोल थे वो भी कितने चटकीले मजेदार थे, है ना। और ये भी संबंधों की प्रगाढ़ता को ही दिखा रहा है। तो साड़ी और रिश्ते, परंपरा, अ, गीत, ये सब जुड़ कर है ये हमारी संस्कृति। और अ, आपने इतना सुंदर आज प्रेजेंटेशन दिया कि बहुत ही आनंद आया। तो बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ आने के लिए।
टॉपिक इतना प्यारा दे दिया था। मैं तो मैं तो पिछले एक महीने से कूद रही थी, इनका जान मार के रखा था, सारी साड़ियां निकालो, सब पे बात करनी है
<laughs> पेटी में से।
पेटी में से।
सही बात। बहुत
मैम मैं ना मैं मैंने बड़े दिन के बाद गाया है तो मेरा मन कर रहा है एक और गाने का।
हाँ। अच्छा, गा लो। <laughs> गा लो, गा लो।
तो मैथिली गीत है मैम। मुझे मैं ये गीत तो जब भी परिवार में मिलती हूँ ना तो हम लोग सब गाते हैं, मैं गाती हूँ, ये सब मिलते हैं तो। तो इसमें ऐसे होता है कि प्रेमी कहता है अपनी प्रेमिका को, कने हसियों ने सजनी गुलाब कहैये। मैं नहीं कह रहा हूँ तुम्हें हंसने, गुलाब कह रहा है हंसने, है ना। तो गुलाब का फूल पकड़ के कहता है कि कने ये सब, हाँ मैथिली, मैथिली,
ये सब लोकगीत है, ये ये लोकगीत है ना, कितने प्यारा है, देखो कितना मैथिली लोग कितना प्यारा है ये। <laughs> अच्छा।
ये वहां की एक फिल्म थी सस्ता जिंदगी महक सेनूर।
हाँ हाँ हाँ।
ये मेरे मेमोरी में एच हो गया है क्योंकि मैं छोटी थी और जहां पे मैं वो बेला पैलेस जहां पे मैं गई थी ना, वहां इसकी शूटिंग चल रही थी, तो ना मेरे मेमोरी में एच हो गया है ये।
हाँ। अच्छा, चलो सुनाओ।
तो कने हसियो न सजनी गुलाब कहैये, फूल हैस हैस आहा के, फूल हैस हैस आहा के हर श्रृंगार कहैये, कने हसियो न सजनी गुलाब कहैये। तो लड़की कहती है, कोना हासी करेज धक धक करैये, कोना हासी करेज धक धक करैये, रीत दुनिया की, रीत दुनिया की हमरा खबरदार करैये, कने हसियो न सजनी गुलाब कहैये।
<laughs> बहुत सुंदर, बहुत प्यारा।
बस मैम।
तो आपके साथ आज बातचीत करके वाकई बाछे खिलाड़ी जिसको कहते हैं <laughs> पूरे चार्ज अप हो गए हम लोग। तो बहुत अच्छा लगा प्रज्ञा, आप यूं ही एकदम एनर्जी से भरी रहे और ऐसे ही आनंदित रहे, हम यही दुआ करेंगे।
Thank you so much.
बहुत बहुत शुक्रिया, thank you सो मच।
आपको भी मैम बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you.